वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेजर सोमनाथ शर्मा। ठीक है, अगला प्रश्न, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उलर झील। कौन सी है? उलर झील। ठीक है, अगला प्रश्न, वुलर झील कहाँ, किस राज्य में है? ठीक है, तो जम्मू और कश्मीर राज्य में। किस राज्य में उलर झील? जम्मू और कश्मीर राज्य में। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गोदावरी नदी। अगला प्रश्न, गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो गोदावरी नदी ब्रह्मगिरी पर्वत से निकलती है। ठीक है, अगला प्रश्न, एस I am का पूर्व रूप क्या है? यानी कि एस I am का फुल फॉर्म क्या है? तो सब्सक्राइबर आइडेंटिफ आइडेंटिटी मॉड्यूल। ठीक है, अगला क्वेश्चन, वन महोत्सव के संस्थापक कौन है? जो वन महोत्सव के संस्थापक वो कौन है? तो के एम मुंशी। ठीक है, अगला प्रश्न, H T T P S का पूर्व रूप क्या है? इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा hyper text transfer protocol secure. ठीक है, अगला प्रश्न, सरदार सरोवर परियोजना कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न, सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह अरुण ग्रह है, जिसे कि हम लोग यूरेनस कहते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एन एच फोर्टी फोर। और पुराना नेम क्या था? एन एच सेवन। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा N eight nine double six B. अगला प्रश्न, मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियाँ होती हैं? जो मनुष्य के खोपड़ी होते हैं, ब्रेन होते हैं, उसमें कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो बाईस हड्डियाँ होती हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, संघ लोक सेवा आयोग यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की स्थापना कब हुई थी? यानी यूपीएससी की स्थापना कब हुई थी? तो इसका स्थापना एक अक्टूबर 1926 को हुई थी। अगला प्रश्न है, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष अपनाया गया था? ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को। अगला प्रश्न, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष ला, से लागू हुआ? ठीक है, किस वर्ष से लागू हुआ? तो 16 फरवरी 2005 से लागू हुआ। अगला प्रश्न, क्योटो किस देश का शहर है? ठीक है, तो अगला प्रश्न इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर जापान। अगला प्रश्न, विकिरण को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, किसको मापने के लिए? विकिरण को। तो गीजर मुलर मुलर काउंटर। ठीक है, अगला प्रश्न, लोकसभा में कितने सीटें होती हैं?
तो लोकसभा में 545 सीटें होती हैं, पाँच में निर्वाचित और दो मनोचित होते हैं, सॉरी मनोनीत होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न, राज्यसभा में कितनी सीटें होती हैं? लोकसभा का तो आप लोग पता चल गया है, राज्यसभा में 245 होती हैं, 233 निर्वाचित होते हैं और 12 मनोनीत होते हैं। अगला प्रश्न, चंद्रमा पर उतरने वाले दूसरा व्यक्ति कौन थे? जो मून पे है वो दूसरा व्यक्ति कौन उतरा था? तो एडविन यूजिन एल्ड्रिन, ठीक है। अगला प्रश्न, किस देश को सफ़ेद हाथियों की भूमि के रूप में जाना जाता है? तो इसकी, तो इसका करेक्ट आंसर होगा थाईलैंड में, वहाँ पे सफ़ेद हाथी पाई जाती है। किस देश में केक की भूमि के रूप में माना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्कॉटलैंड, केक की भूमि माना जाता है। अगला प्रश्न, किस देश को हजार झीलों की भूमि के रूप में जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फिनलैंड को। अगला प्रश्न है, किस देश में पवन चक्कियों का देश कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नीदरलैंड, ठीक है। अगला प्रश्न, किस देश को लिली की भूमि के रूप में जाना जाता है? किसकी भूमि? लिली की, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कनाडा को। अगला प्रश्न है, गूगल के संस्थापक कौन थे? जो गूगल है, जो हम लोग ज़्यादा यूज करते हैं, उसके संस्थापक कौन है? Larry Page. अगला प्रश्न, विश्व इतिहास की झलक का लेखक कौन है? ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू। इंडियन डिवाइडेड पुस्तक किसने लिखी थी? जो इंडियन डिवाइडेड पुस्तक थे वो लिखे थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला प्रश्न, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विक्रम साराभाई। अगला प्रश्न, इसरो का मुख्यालय कहाँ है? तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है, इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। अगला प्रश्न, किस टीम ने 2007 में पहला टी ट्वेंटी विश्व कप जीता था? इसका करेक्ट आंसर होगा भारत टीम ने। अगला प्रश्न, प्रकाश की तीव्रता किसके द्वारा मापी जाती है? प्रकाश का यानी लाइट का स्पीड किसके द्वारा मापी जाती है? लक्स मीटर के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पानी के भीतर ध्वनि रिकॉर्ड करने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है जो साउंड रिकॉर्ड करता है? हाइड्रोफोन, ठीक है। अगला प्रश्न, रक्त परिसंचरण की खोज किसने की? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विलियम हार्वे ने। जीएसटी का पूर्व रूप क्या है? जीएसटी का फुल फॉर्म क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुड सर्विस टैक्स, और हिंदी में कह सकते हैं माल और सेवा कर, ठीक है। अगला प्रश्न, जीएसटी सर्वप्रथम किस देश में लागू किया गया? जीएसटी तो जीएसटी लागू किया गया फ्रांस देश में पहले। अगला प्रश्न, वीएटी सबसे पहले किस देश में लागू किया गया? वैट जिसे कि हम लोग कहते हैं, इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रांस। वैट का पूरा पूर्व रूप क्या है, यानी वैट का फुल फॉर्म क्या है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा वैल्यू एडेड टैक्स, मूल्य वर्धित कर, ठीक है, इसका हिंदी में होता है। भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत रत्न। अगला प्रश्न, सौरमंडल में हरा ग्रह कौन सा है? इंपॉर्टेंट है, इसका अरुण ग्रह है, ठीक है। अगला प्रश्न, किस अम्ल को म्यूरिटी एसिड के नाम से जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जो कि हमारे स्टोमक में पाया जाता है, यानी पेट में पाया जाता है। किस अम्ल को एकाफोटिस के नाम से जाना जाता है? ठीक है, एकाफोटिस के नाम से, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइट्रिक एसिड। अगला प्रश्न, एका रेजिया एक्वा रेजिया किसका मिश्रण है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये दोनों मिक्स करके होते हैं। अगला प्रश्न, वोल्प का पूरा पूर्व रूप क्या है, यानी कि वोल्प का फुल फॉर्म, तो इसका करेक्ट आंसर होगा वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। अगला प्रश्न, यूपीएससी का पूरा अर्थ क्या है? तो, तो करेक्ट आंसर होगा यूनिटर्टुबल पावर सप्लाई, ठीक है। भारत के चार महानगरों के नाम क्या हैं? भारत के चार महानगर उसका नाम तो मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और दिल्ली। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जन्मस्थली का क्या नाम है? ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कटक, ओडिशा में। अगला प्रश्न, जल का क्वथनांक क्या है? तो करेक्ट आंसर होगा हंड्रेड डिग्री। अगला प्रश्न, नरेंद्र मोदी किन राज्यों से मुख्यमंत्री थे? तो पहले तो गुजरात होगा, वो पहले गुजरात के मुख्यमंत्री थे, ठीक है, उसके बाद भारत के प्रधानमंत्री बने। किस राज्य ने संस्कृति को राजभाषा के रूप में अपनाया था? उत्तराखंड ने, ठीक है। अगला प्रश्न, भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी, जो अंतरिक्ष में पहली बार महिला गई थी? तो वो है कल्पना चावला। एक बार बच के आ गई, दोबारा तो नहीं बची। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? ये तो वुमेन में हो गया, तो राकेश शर्मा थे। कौन था? राकेश शर्मा। अगला प्रश्न, भारत के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न, नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है, यानी कि जो लेमन होते हैं उनमें कौन से एसिड पाया जाता है? तो उसमें साइट्रिक एसिड पाते हैं, क्योंकि वो खट्टा होता है। भारत की शासन प्रणाली क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रजातंत्र, यानी डेमोक्रेसी, ठीक है।
भारत में कितने राज्य हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी एट राज्य। अगला प्रश्न, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो इसका करेक्ट आंसर होगा बछेंद्री पाल। कौन थी? बछेंद्री पाल। यहाँ पे करे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया लिखने में, लेकिन बछेंद्री पाल होंगी, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया किन दो महासागरों के बीच स्थित है? तो करेक्ट आंसर होगा हिंद महासागर और प्रशांत महासागर। अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? नोबेल पुरस्कार, तो इसका करेक्ट आंसर होगा मदर टेरेसा, पीस के लिए जीती थी। संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेसबॉल, बेसबॉल। अगला क्वेश्चन, न्यूज़ का पूर्व रूप क्या है? जो न्यूज़ है उसका फुल फॉर्म क्या है? तो नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ। ठीक है, अगला प्रश्न, पंचतंत्र की रचना किसने की? तो इसका करेक्ट आंसर होगा विष्णु शर्मा ने पंचतंत्र की रचना की। अगला प्रश्न, नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो करेक्ट आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, भारत के उस क्षेत्र का नाम बताइए जिसमें सबसे पुरानी चट्टानें हैं। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा अरावली, अरावली की पहाड़ी। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी का क्या नाम है? जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी का है उसका नाम कंचनजंगा पर्वत चोटी, जिसे हम लोग केटू भी बोलते हैं। अगला प्रश्न है, कीट विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं? कीट विज्ञान पूछा है यहाँ पे, तो करेक्ट आंसर होगा इंटोमोलॉजी। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल में कितने परतें होती हैं? तो पृथ्वी के वायुमंडल में पांच परत होती हैं, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर। ठीक है, हमारे सौर मंडल के सबसे बड़े ग्रह का नाम क्या है? तो बृहस्पति। ठीक है, अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा पठार कौन सा है? तो इसका आंसर होगा तिब्बत का पठार। सबसे बड़ा पठार तिब्बत का पठार। सौर मंडल में ग्रहों का क्रम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा बुध, शनि, पृथ्वी, बृहस्पति, मंगल, सन, यूरेनस और नेपच्यून। ठीक है, अगला प्रश्न, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? अजंता और एलोरा की गुफाएं तो महाराष्ट्र में है वो। ठीक है, अगला प्रश्न, भारत और पाकिस्तान की सीमा का क्या नाम है? तो रेड क्लिफ लाइन, जो भारत और पाकिस्तान की जो बॉर्डर है उसका क्या नाम है? तो रेड क्लिफ लाइन हम लोग बोलते हैं। ठीक है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? जो हम लोग का नेशनल फ्लैग का चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो रेशियो तीन है। ठीक है, गांधी जी ने दांडी मार्च किस वर्ष प्रारंभ की? जो दांडी मार्च कब? तो 1930 में। ठीक है, अगला प्रश्न, ब्रह्मांड का अध्ययन किस नाम से जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा कॉस्मोलॉजी। अगला प्रश्न, पौधे की पत्तियां इतनी महत्वपूर्ण क्यों होती हैं? बात तो सही है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये प्रकाश संश्लेषित द्वारा पौधे के लिए भोजन का निर्माण करते हैं, इसीलिए पत्तियाँ महत्वपूर्ण होते हैं। प्रसिद्ध गंगा सागर मेला वार्षिक मेला भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाता है? गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो इसके करेक्ट आंसर होगा पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल। ठीक है, अगला प्रश्न, सिख धर्म के संस्थापक किसे माना जाता है? तो गुरु नानक को माना जाता है। किसके माना जाता है? गुरु नानक को। भारतीय नेपोलियन के नाम से किसे जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा समुद्रगुप्त को। ठीक है, अगला प्रश्न, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो इसके आंसर हो जाएंगे महात्मा गांधी। करो नहीं तो मर जाओ, करो या मरो। ठीक है, पृथ्वी और सूर्य के बीच की कितनी दूरी है? जो अर्थ होते हैं और सन से कितनी दूरी है? तो one four nine point six million kilometre. ठीक है, अगला प्रश्न, सापेक्षता के सिद्धांत की खोज किसने की? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा अल्बर्ट आइंस्टीन ने। अगला प्रश्न, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? अल्बर्ट आइंस्टीन का कभी मैं बायोग्राफी बता दूंगी आप लोग को। ठीक है, तो हर साल चौदह सितंबर को मनाया जाता है। हिंदी भाषा की लिपि क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा देवनागरी। ठीक है, अगला प्रश्न, हमारी आकाश गंगा का नाम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मिल्की वे आकाश गंगा, हिंदी नाम दुग्ध मेघला। ठीक है, अगला प्रश्न, हमारे ग्रह की सतह पर जल के प्रतिशत कितना है? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा इकहत्तर प्रतिशत। अगला प्रश्न, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, यानी अर्थ दिवस? तो बाईस अप्रैल को। ठीक है, अगला प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने लोगों को ज्ञात धातुओं के नाम बताएं। सिंधु घाटी सभ्यता तो तांबा, कांस्य, चांदी, सोना। अगला प्रश्न, भारतीय राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजिनी नायडू थी। कौन थी? सरोजिनी नायडू। अगला प्रश्न, झूम खेती की एक विधि है जो भारत के किस राज्य में की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नागालैंड में की जाती है। अगला प्रश्न, दिल्ली सिंहासन पर शासन करने वाली पहली मुस्लिम महिला कौन थी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा रजिया सुल्तान। भारत में कितनी आधिकारिक भाषाएं हैं? तो भारत में बाईस भाषाएं हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, भारत में बोली जाने वाली मातृभाषाओं की कुल संख्या कितनी है? तो करेक्ट आंसर होगा सोलह सौ बावन। अगला प्रश्न।
भारत की सबसे पुर, पुरानी भाषा कौन सी है? तो ये करेक्ट आंसर है संस्कृति। ठीक है, संस्कृत। अंग्रेजी भाषा की लिपि क्या है? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लैटिन। अगला प्रश्न, हिंदी दिवस किस लिपि में लिखी जाती, सॉरी हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर देवनागरी में। अगला प्रश्न, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, अगला प्रश्न, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। यहाँ पे मिस्टेक हो गया, पंडित लिखा गया लेकिन पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। ठीक है, भारत की पवित्र नदी कौन सी है? तो भारत की पवित्र नदी गंगा नदी है। ठीक है, और आप मेरे को मेरे चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।